हेलो एवरीवन, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज Selector'S Batch का हमारा तीसरा दिन है और आज के इस वीडियो में हम मैथ्स का एक ऐसा चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं जो आप लोगों की डिमांड भी थी, साथ ही साथ ये चैप्टर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और डियर स्टूडेंट्स, आपको बता देना, इस चैप्टर को हम जिस तरीके से पढ़ाने वाले हैं पूरा भरोसा है कि ऐसा अभी तक आप लोगों ने नहीं पढ़ा होगा। और अगर इस वीडियो को आप ध्यान से समझते हैं तो ऐसे ऐसे लॉजिक, ऐसी ऐसी ट्रिक मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा, एकदम गर्दा उड़ा दोगे आप लोग, बहुत ही मज़ा आने वाला है। तो डियर स्टूडेंट्स, ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि इस वीडियो में हम दूरी, चाल और समय वाले चैप्टर के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। और अगर आपके पास बुक होगी या प्रीवियस ईयर के स्टूडेंट से डिस्कस किए होंगे तो आपको जरूर ज़रूर बताए होंगे कि इस चैप्टर से दो से तीन क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर से ज़रूर पूछे जाते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, आइए हम चैप्टर को स्टार्ट करते हैं और आपके साथ डिस्कस करते हैं। बच्चों, चैप्टर का नाम है दूरी, चाल तथा समय। इंग्लिश में बोलेंगे डिस्टेंस, Speed And Time. बने रहिएगा, भागिएगा मत, खूब ध्यान से समझिएगा। कोई भी सवाल है, ट्रेन वाला सवाल है, रेलगाड़ी वाला सवाल है, पुल वाला सवाल है, जितने सवाल होते हैं ना सबको एकदम उड़ा देंगे। बस मज़ेदार ट्रिक आपको बताएंगे। किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर पर सेकंड में चेंज करने की ऐसी ऐसी ट्रिक बताएंगे ना कि आप भी कहोगे सर मज़ा आ गया। नहीं तो बताइएगा लास्ट में आप वीडियो के आपको मज़ा आया या नहीं आया। तो डियर स्टूडेंट्स, सबसे पहले जब हम दूरी, चाल तथा समय चैप्टर की बात करते हैं तो एक ऐसे फार्मूले की बात करते हैं जो यूनिवर्सल ट्रूथ है, हंड्रेड परसेंट लोगों को पता होता है और उसी एक ही फार्मूले से सारे के सारे सवाल लग जाते हैं। कई सारे लोग अलग-अलग चैप्टर में इसको डिवाइड कर लेते हैं कि ट्रेन वाला सवाल है, पर एक कुछ नहीं यार, एक सूत्र पे सारे सवाल लगेंगे, सारे कंसेप्ट कंप्लीट हो जाएंगे। सब के लिए ट्रिक बताऊंगा, एकदम चुटकियों में सवाल लगेगा। तो डियर स्टूडेंट सुनिएगा, वो ट्रिक कौन है जो सब लोग जानते हैं। उस ट्रिक का नाम है बच्चों दूरी बराबर। ध्यान देना, दूरी बराबर होता है सर चाल गुणे समय, जो कि सभी लोग जानते हैं, लेकिन क्या करें बताना पड़ेगा। दूरी को इंग्लिशियम भैया क्या कहते हैं हम लोग, डिस्टेंस कहते हैं। और इसको हम लोग क्या कहते हैं, स्पीड कहते हैं। और इसको हम लोग क्या कहते हैं, टाइम कहते हैं। तो यह एक ऐसा फार्मूला है जो हंड्रेड परसेंट सबको ज़रूर से ज़रूर याद रहता है। और यही एक फार्मूला है जहां से दूरी तथा चाल और समय जो हमारा चैप्टर है उसकी हम लोग न्यू रखते हैं। सुनते रहिएगा भाई। अब यहीं से हम लोग और सारे फार्मूले कैसे बनाते हैं बच्चों। यहाँ से अगर हम चाल को नीचे लेके चले आएँ तो हमें क्या मिल जाएगा सर, दूरी बटे चाल, दूरी बटे चाल बराबर क्या हो जाएगा सर, समय हो जाएगा। इंग्लिश में क्या लिखेंगे इसको आप लोग, इसी को इंग्लिश में लिखोगे तो क्या लिखना पड़ेगा सर, डिस्टेंस अपान में टाइम, टाइम तो नहीं, चाल लिखना है तो यहाँ क्या लिखोगे बच्चों, स्पीड इक्वल किसके हो जाता है, टाइम के हो जाता है। ठीक है, ये एक फार्मूला ये यहाँ से निकल करके आपके सामने आता है। अगला क्या है बच्चों, अगर हम समय को नीचे भेज देते हैं तो हमें चाल प्राप्त हो जाती है। तो दूरी और बटे में बच्चों अगर यहाँ पे समय लिख दिया जाए तो दूरी बटे समय बराबर क्या हो जाएगा सर, चाल हो जाएगा। इंग्लिश में लिख दो सर इसी को, बिल्कुल लिख देंगे सर जी। क्या होता है, डिस्टेंस अपान में जो टाइम होता है वो हमारा इक्वल होता है स्पीड के। तो डियर स्टूडेंट्स होता तो एक ही फार्मूला है, लेकिन उसी एक ही फार्मूले से ये तीन फार्मूले बन जाते हैं जिसका हमें इस कंप्लीट चैप्टर में यूज़ करना होता है। पूरा भरोसा है ये फार्मूले सबको याद होंगे, नहीं याद होंगे तो आप लोग अगर भूले होंगे तो याद कर लेंगे। बने रहिएगा ध्यान से, बातों को समझते चलिएगा। अब बच्चों हम यहाँ पर बात करते हैं थोड़ा सा चाल की, क्योंकि उसमें ज़्यादा लफड़ा होता है। देखो बच्चों, दूरी है, चाल है और समय। सबसे पहले जब कभी भी आप दूरी, चाल और समय के प्रश्न को हल करेंगे तो वहाँ पर मात्रक समान होना चाहिए। तभी हम थोड़ा सा मात्रक पर यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं, उसी के बेसिस पे यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। चाल जैसे बच्चों किसी की लिखी है 20 किलोमीटर प्रति घंटा, तो इससे आप क्या समझते हैं? किसी भी गाड़ी, रेलगाड़ी, बैलगाड़ी, कोनो गाड़ी है, उसकी चाल लिखी है 20 किलोमीटर पर आवर। इसका क्या मतलब होता है सर? इसका सही सही मतलब होता है दो बीस किलोमीटर बटे एक घंटा ना, पर आवर का मतलब बटे एक घंटा। एकर मतलब ये है कि वो ट्रेन, वो बस, वो जो रेलगाड़ी है ना बच्चों, वो एक घंटे में 20 किलोमीटर की दूरी तय करती है। एक घंटे में 20 किलोमीटर की दूरी तय करती है। तो आपसे कहा जाएगा भैया दो ही घंटा में कितना तय करेगी, दो घंटे में कितने डिस्टेंस तय करेगी, तो एक घंटे में 20 किलोमीटर, तो दो ही घंटे में 20 दूना 40 हो गया। तो क्या किए सर, ये 20 क्या था सर जी, चाल था। दो जो लिखे ये सर क्या था, समय था। आपको ज्ञात क्या हो गया सर जी, दूरी ज्ञात हो गया। इसलिए दूरी बराबर चाल गुणे समय होता है, जो हम लोग यहाँ पर लिखे थे। इतनी बातें समझ में आ गई सबको बच्चों। उसके साथ साथ आपको चाल कभी-कभी ऐसे भी दी रहेगी सर 18 किलोमीटर पर घंटा। इसका मतलब क्या है कि वह जो गाड़ी है, वो जो बाइक है, वो जो भी ऑब्जेक्ट है, वो एक घंटे में 18 किलोमीटर की दूरी तय करती है। कभी-कभी लिखा रहेगा बच्चों 5 मीटर प्रति सेकंड। क्या लिखा रहेगा, 5 मीटर पर सेकंड। इसका मतलब ये है कि ये है 5 मीटर बटे में कितना, एक सेकंड। इसका मतलब वो ऑब्जेक्ट जो है एक सेकंड में 5 मीटर की दूरी क्या करता है, तय करता है। तो सबसे पहले हम लोग ये सीखेंगे कि अगर हमारे प्रश्न में जो चाल दी गई हो किलोमीटर प्रति घंटा में दी गई है या मीटर पर सेकंड में दी गई, तो किलोमीटर प्रति घंटा को हम मीटर पर सेकंड में कैसे चेंज करते हैं और मीटर पर सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटा में कैसे चेंज करते हैं। आपको पता है कि पाँच बटे अट्ठारह, अट्ठारह बटे पाँच का यूज करते हैं, लेकिन कभू कभू आप कंफ्यूज हो जाते हैं। उसी कंफ्यूजन को हम इस वीडियो में दूर करने वाले हैं, खूब ध्यान से समझ लीजिएगा। तो इतनी बातें तो क्लियर हो गई बच्चों। अब हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं कि किस तरीके से आप चाल को किलोमीटर प्रति घंटा से मीटर प्रति सेकंड में बदलते हैं। पहले ट्रिक बताऊंगा, कंसेप्ट बताऊंगा, कंप्लीट स्ट्रेटजी आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। बने रहिएगा ध्यान से सारी की सारी चीज़ों को और बता के जाइएगा कि मज़ा आया या नहीं आया। मज़ा नहीं आया तो क्या करोगे, वीडियो को लाइक नहीं करोगे ना। चलो ठीक है, बट पहले आप मज़ा ले लीजिए। चलिए ठीक है बच्चों, हम पहले बात करते हैं कि किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकंड में कैसे बदलते हैं, मीटर प्रति सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटा में कैसे बदलते हैं। ये छोटी छोटी चीज़ें समझते चलिए, चैप्टर बहुत ही आसान होने वाला है। जो भी सिखाएंगे दमदारी से सिखाएंगे। एक छोटी सी बात डिस्कस करना चाहते हैं आप लोगों से प्यारे बच्चों। तीन बजे जो वीडियो का टाइम हमने रखा है मैथ्स का, क्या इसमें कुछ प्रॉब्लम हो रही है आप लोगों को? क्या अगर टाइमिंग में कुछ भी प्रॉब्लम हो रही है देन आप मुझे अपना सर, अपना बड़ा भाई, एनीथिंग जो आपको लगता है, आप अपने गाइडर के रूप में कुछ भी मान करके मेरे साथ एकदम आराम से, बस क्या करोगे, डिसिप्लिन का ध्यान लोगे। कुछ लोग महानुभाव होते हैं, वो ज़्यादा टैलेंटेड होते हैं तो अच्छे अच्छे टैलेंटेड कमेंट भी वो लोग करके चले जाते हैं, तो उनकी अलग बात है। बाकी आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम हो, कहीं पर भी आपको लगे कि हमें सर से ये बात करनी चाहिए, आप कमेंट सेक्शन में करिए, हम आपके कमेंट का रिस्पांस ज़रूर से ज़रूर करेंगे। बातें समझ में आ रही है? तो चलो बच्चों, अगला टॉपिक हमारा क्या है कि हमारे पास किलोमीटर प्रति घंटा में चाल दी गई है तो उसको हम मीटर पर सेकंड में कैसे चेंज करेंगे, या सर जी मीटर पर सेकंड में अगर हमें चाल दी गई है तो उसको हम किलोमीटर प्रति घंटा में कैसे बदलेंगे। तो पहले तो एक जबरदस्त ट्रिक बताएंगे, फिर कंसेप्ट बताएंगे, फिर कंसेप्ट का बापो सिखा देंगे, जिससे कभी आप भूले ना। समझते रहना, मज़ा बहुत आने वाला है। पाँच का पहाड़ा तो याद होगा। पहले ही बताओ भैया कि ये किलोमीटर प्रति घंटा बड़ा है ना, बड़ा है ना सर, और ये छोटा है, तो समझ लो ये बड़ा मात्रक है, ये बड़ा मात्रक है सर, और ये जो है ये कैसा मात्रक है सर जी, ये छोटा मात्रक। कैसे भैया? जो किलोमीटर होता है ये एक हज़ार मीटर के बराबर होता है, जानते हो ना। तो किलोमीटर प्रति घंटा बड़कवा मात्रक है, मीटर पर सेकेंड छोटकवा है। ऐसे बगल लिख दो, मीटर पर सेकेंड क्या है भाई, छोटा वाला मात्रक है चाल का, और किलोमीटर प्रति घंटा जो है सर जी वो बड़ा वाला मात्रक है किसका, चाल का। ये फीलिंग मन में लाते रहिएगा। समझ में आ रही है बातें बच्चों? चलो पहाड़ा आता है क्या? आता है सर। देखिएगा यहाँ लिखेंगे मीटर प्रति सेकंड माने छोटकवा वाला, यहाँ लिखेंगे किलोमीटर प्रति घंटा माने बड़कवा वाला। पाँच का पहाड़ा पढ़ डालो, पाँच दूना दस, पाँच तीन पंद्रह, पाँच चौक बीस, पचहम पच्चीस, पाँच छक तीस होता है क्या? अब यहाँ बच्चों अट्ठारह का पहाड़ा लिख लो, किसका लिख लो? अट्ठारह दूना छत्तीस, अट्ठारह तिया चौवन, और क्या होता है भाई? अट्ठारह दूना छत्तीस, अट्ठारह चौक बहत्तर होता है क्या? अट्ठारह चौक बहत्तर, अट्ठारह पंचे, अट्ठारह पंचे नब्बे ना। उसके बाद बच्चों अट्ठारह छक्का हमको नहीं आता, एक सौ आठ होता है क्या? ठीक है, आठ छः अड़तालीस है कम छः चार, ठीक है, एक सौ, मतलब एक आगे आप लोग लिख लीजिएगा। हमने क्या लिखा बच्चों, यहाँ पर पाँच का पहाड़ा लिखा है, यहाँ अट्ठारह का पहाड़ा लिखा है। बताओ भैया पाँच बड़ा कि अट्ठारह का पहाड़ा? अट्ठारह का पहाड़ा बड़ा। यहाँ जानते हो, यहाँ से एक ज़बरदस्त ट्रिक मिलती है कि पाँच मीटर प्रति सेकेंड अट्ठारह किलोमीटर प्रति घंटा के बराबर होती है यार, और दस मीटर पर सेकेंड छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा के बराबर होता है, and so on so on so on so on. जबरदस्त ट्रिक है, बिना कैलकुलेशन के बता दोगे भैया कि पाँच मीटर पर सेकेंड अट्ठारह किलोमीटर प्रति घंटा के बराबर होगा, दस मीटर पर सेकेंड छत्तीस, मान ले पहाड़ा याद कर लो। जैसे मान लो किसी से आपसे पूछा कि भैया छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा कितने मीटर पर सेकेंड के बराबर होता है, तो छत्तीस अट्ठारह दूना छत्तीस, तो पाँच दूना दस, माने छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा जो होगा वो दस मीटर पर सेकेंड के बराबर होगा। तो ज़्यादातर तो नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन जो आते हैं ना, नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन इसी के मल्टीपल में रहते हैं, इसी से कम हुआ हो जाता है। बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा दिया होगा, मीटर पर सेकंड में चलूंगा, अट्ठारह चौक बहत्तर तो पाँच चौका बीस, बीस मीटर पर सेकंड के बराबर हो जाएगा। अरे पच्चीस मीटर पर सेकंड कितने किलोमीटर घंटा के बराबर हो, पचहम पच्चीस अट्ठारह पंचे नब्बे होता है, तो नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा के बराबर हो जाएगा। ये ट्रिक जबरदस्त लगी होगी आप लोगों को, लेकिन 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 नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन में तो ये काम कर देती है, लेकिन भैया बाईस आ जाएगा, चौबीस आ जाएगा, तब तो पाँच के पहाड़वा में उबे नहीं करेगा, तब तो समस्या होगी। तो ये तब के लिए है जब वो पाँच के पहाड़े में और अठारह के पहाड़े में होगा, तब इस ट्रिक का हम यूज़ करेंगे। मीन्स ये ट्रिक काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है, हमने देखा है कि मैक्सिमम क्वेश्चन में ऐसे ही दिया रहता है जो डायरेक्ट चेंज हो जाता है। लेकिन अगर मान लो आपको कुछ ऐसा मिल गया जो पाँच और अठारह पहाड़े में नहीं है, तब कैसे बदलोगे? तब हुआ भैया क्या करेंगे, दो ही चीज़ लिखिएगा, अठारह बटे पाँच और लिखिएगा पाँच बटे अठारह। कितना आसान है, वही पहाड़ा जिसका पढ़ा गया वही लिखना भी है। अब आप हमको बताओ सर कि ये बड़ा है क्या, अट्ठारह बटे पाँच बड़ा है, पाँच बटे अट्ठारह क्या है बच्चों, छोटा है। कैसे भैया, अट्ठारह बटे पाँच माने पाँच तिया या पंद्रह, तीन लगभग आएगा इसका मान, और पाँच बटे अट्ठारह एक कम आएगा, तो ये बड़ा है और ये छोटा है। अब मेरी बात को समझिएगा सर जी, किलोमीटर प्रति घंटा को अगर मीटर पर सेकंड में लेके जाना है तो बड़े से कहाँ जा रहे हो, छोटे में, तो छोटे से क्या करना पड़ेगा, गुणा करना पड़ेगा। तो छोटा कौन है सर जी, पाँच बटे अट्ठारह। किलोमीटर प्रति घंटा को जब पाँच बटे अट्ठारह से आप लोग क्या करोगे, गुणा कर दोगे तो मीटर प्रति सेकंड में बदल जाएगा।
और मीटर पर सेकंड को कहाँ बदलना चाहते हो सर? किलोमीटर प्रति घंटा को। तो छोटे को कहाँ लेके जाना चाहते हो? बड़े में। तो बड़ा कौन होता है सर? अट्ठारह बटे पाँच से गुणा कर देंगे। इस छोटे और बड़े का कंसेप्ट अगर आपको समझ में आ गया होगा तो आज के बाद किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर पर सेकंड में बदलने में या मीटर पर सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटा में बदलने में कोई दिक्कत नहीं होगी। समझ में आया भैया? किलोमीटर प्रति घंटा क्या है? बड़ा है। बड़े से कहाँ जा रहे हो? छोटे में जा रहे हो। तो क्या करना पड़ेगा? छोटे वाले से पाँच बटे अट्ठारह से गुणा करना पड़ेगा। मीटर पर सेकंड कौन सा मात्रक है? छोटका मात्रक है। कहाँ लेके जा रहे हो? बड़े वाले मात्रक में। तो क्या करना पड़ेगा? बड़े वाले से अट्ठारह बटे पाँच से गुणा करना पड़ेगा। देखो ध्यान से बच्चों, जैसे लिखा है अट्ठारह किलोमीटर प्रति घंटा, आपको इसको बदलना कहाँ है? मीटर प्रति सेकंड में। तो भैया बड़े से छोटे में जाना है, बड़े से छोटे में जाना है तो छोटा माने पाँच बटे अट्ठारह, अट्ठारह कम अट्ठारह, पाँच मीटर पर सेकंड आ जाएगा। और आपको पहले से पता है कि पाँच मीटर पर सेकंड अट्ठारह किलोमीटर प्रति घंटा के बराबर होता है। देखो पंद्रह ले लो, पंद्रह ले लो बच्चों, यहाँ पर पंद्रह, पंद्रह हमारा मीटर पर सेकंड, इसको किलोमीटर प्रति घंटा में बदलना है। छोटे से कहाँ जाना है? बड़े में जाना है, तो बड़े से गुणा करना पड़ेगा। तो पंद्रह गुणे अट्ठारह बटे पाँच, पाँच तीन पंद्रह, अठारह तीन चौवन जो होगा बच्चों वो किलोमीटर प्रति घंटा के बराबर हो जाएगा। माने पंद्रह मीटर पर सेकंड जो है चौवन किलोमीटर प्रति घंटा के बराबर हो जाएगा। तो ये सारे के सारे कंसेप्ट आपको समझ में आ रहे हैं ना कि किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर पर सेकंड में कैसे बदलोगे और मीटर पर सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटे में कैसे बदलोगे। अब आपको डाउट नहीं होगा। इस टेबल का यूज़ करके ट्रिक से उड़ा सकते हो, ट्रिक ना काम करे तो ये कॉन्सेप्ट छोटे बड़े का यूज़ कर सकते हो। मीन्स मतलब ये सबको पता है, लेकिन काफ़ी टाइम एग्जाम के समय जो है कंफ्यूजन हो जाता है। तो कंफ्यूजन के समय क्या याद रखोगे सर? बड़ा और छोटा याद रखोगे तो आपका कंफ्यूजन नहीं होगा। डियर सेलेक्टर्स, आप लोग सेलेक्टर्स हैं, ठीक है। इतनी बातें समझ में आ गई सब लोगों को, इसमें कहीं कोई डाउट तो नहीं हो रहा होगा बच्चों। चलो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। किस तरह के प्रश्न हम लोगों से पूछे जाएंगे उस पर हम लोग डिस्कस करते हैं। अभी छोटे-छोटे लॉजिक जो हमने आपके साथ डिस्कस किया है, आशा करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। हाँ, एक बात आपके माइंड में कंफ्यूजन क्रिएट कर सकती है डियर स्टूडेंट्स, क्या आप सोच रहे होगे कि भैया ये पाँच बटे अट्ठारह, अट्ठारह बटे पाँच मिला कहाँ से, यह जानना जरूरी है ना। देखो भाई, जब तक कंसेप्ट नहीं पता होगा, लॉजिक नहीं पता होगा, तब तक मैथ्स पढ़ने का मतलब क्या है भाई। मैथ्स में मज़ा तभी आएगा जब हम उसके लॉजिक को, उसके कंसेप्ट को समझे रहेंगे। तो हम मज़ा लेते हैं। हम आपको बताने वाले हैं कि अट्ठारह बटे पाँच और पाँच बटे अट्ठारह का रोल क्या है भैया, ये कहाँ से आया।
कैसे आया, क्या ज़रूरत पड़ी इसकी, वो हम डिस्कस करने वाले हैं। सुनना भैया, देखा ये बताओ, जैसे कहीं लिखा है एक किलोमीटर प्रति घंटा, एक किलोमीटर प्रति घंटा, इसको हमको मीटर पर सेकंड में बदलना है। तो पहले बताओ इसका मतलब क्या होता है। एक किलोमीटर बटे एक घंटा होता है ना। अब बच्चों इस किलोमीटर को मीटर में बदलोगे तो एक हज़ार हो जाएगा, घंटा जब बदलोगे तो साठ गुणे सात, घंटे को मिनट में बदलोगे, मिनट को सेकंड में, तो हो जाएगा बच्चों एक हज़ार और गुणे में कितना छत्तीस सौ, दो जीरो जीरो कट गया, और यहाँ पर हो गया दो पंचे दस, दो अट्ठारह में देखो पाँच बटे अट्ठारह हो गया। तो आपने क्या किया, किलोमीटर प्रति घंटा माने एक किलोमीटर प्रति घंटा बराबर होता है पाँच बटे अट्ठारह मीटर पर सेकेंड के। इसलिए हम किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर पर सेकेंड में बदलने के लिए पाँच बटे अट्ठारह से गुणा करते हैं। इधर ये तिरछा गुणा कर दो, अट्ठारह बटे पाँच इधर हो जाएगा किलोमीटर प्रति घंटा और यहाँ हो जाएगा एक मीटर पर सेकेंड। इसका मतलब ये है कि एक मीटर पर सेकेंड जो होता है वो अट्ठारह बटे पाँच किलोमीटर प्रति घंटा के बराबर होता है। इसीलिए जब हम मीटर पर सेकेंड को किलोमीटर प्रति घंटा में बदलते हैं तो अट्ठारह बटे पाँच से क्या कर देते हैं, गुणा कर देते हैं। समझ में आ गई बातें बच्चों, क्लियर हो गई। चलिए कंसेप्ट की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। चलो भैया देखो, अगला टॉपिक ये है बच्चों की जब कोई रेलगाड़ी, जब कोई ट्रेन या कोई भी बड़ी सी बस जब किसी भी किसको किसको पार करेगी, सुन लो भैया, जब किसी खंभा को पार करेगी, खंभा माने पोल होता है, जब किसी बिंदु को पार करेगी यानी जब किसी पॉइंट को पार करेगी, सर जब किसी पेड़ को अर्थात जब किसी ट्री को पार करेगी, जब किसी आदमी को, किसी मैन को प्राप्त करेगी एंड डॉट डॉट प्राप्त करेगी माने पार करेगी। ध्यान सुनो, बड़ा मजेदार चीज है, इसी के बेसिस पे सवाल पूछा जाता है। हमने क्या बताया कि जब कोई ट्रेन किसी खंभे अर्थात पोल, किसी बिंदु अर्थात पॉइंट, किसी पेड़ अर्थात ट्री, किसी आदमी अर्थात मैन, इन सब को पार करती है तो वह ट्रेन अपने लंबाई के बराबर, वह ट्रेन अपने लंबाई के बराबर, ध्यान देना, अपनी लंबाई के बराबर, लंबाई के बराबर दूरी तय करती है, दूरी तय करती है। ध्यान सुनो, बहुत इंपॉर्टेंट लॉजिक है बच्चों, इसके बेसिस पे एग्जाम पूछूंगा। क्या समझे आप लोग? हमने यहाँ पर बताया कि जब कोई भी रेलगाड़ी, कोई भी ट्रेन जब किसी भी खंबे को, किसी बिंदु को, किसी पेड़ को, किसी आदमी को पार करेगी तो कितनी दूरी तय करनी पड़ेगी उसको? अपनी लंबाई के बराबर दूरी तय करनी पड़ेगी। कैसे समझाते हैं देखो, मान लो यहाँ पर एक ठो पेड़ है, यहाँ पर बच्चों एक क्या है, पेड़ है। एक कोई ट्रेन आ रही है, समझिएगा ध्यान से, एक कोई ट्रेन आ रही है इस तरीके से बच्चों, एक कोई ट्रेन आ रही है इस तरीके से, ध्यान दीजिए। यहाँ पर ट्रेन पहुंची हुई है और इसको पार करना चाहती है। इस पॉइंट पर पहुंची है ट्रेन, अभी इसको पार नहीं कर पाई है। कैसे चलेगी देखो ध्यान से, इसे ट्रेन चलना शुरू करेगी तो कुछ समय बाद वो क्या होगी बच्चों, हो सकता है कि कुछ समय बाद जो ट्रेन है, जो ट्रेन थी आपकी वो कहाँ पहुँच जाए, यहाँ पहुँच जाए। अब देखो ये पूरा हिस्सा ट्रेन का अभी बाहर हो गया है, बाहर हो गया ना, तो यहाँ से यहाँ ट्रेन थी, यहाँ से खिसक करके यहाँ चली गई, तो जितनी इसकी लंबाई थी उतनी ही दूरी, इतना ही दूरी तो लेकर के पहले ये पॉइंट यहाँ था, ये पॉइंट यहाँ चला गया, तो जितनी इसकी लंबाई थी बच्चों उतनी ही दूरी तो ट्रेन ने तय की है। तो जब अपनी लंबाई के बराबर वो दूरी तय करेगी तो उस सिचुएशन में कितनी दूरी तय करेगी, अपने बराबर, तब वो ट्रेन क्या करेगी, उस पेड़ को, उस आदमी को पार कर लेगी। कहने का मतलब जब कोई भी बड़ी चीज़ होगी किसी भी छोटी चीज़ को, बड़ी का मतलब यह है कि अगर वो बड़ी उसकी तुलना में बहुत छोटी, जैसे मान लीजिए एक आदमी को पार करें तो ट्रेन की लंबाई की तुलना में, डियर स्टूडेंट्स, ट्रेन की लंबाई की तुलना में एक व्यक्ति विशेष की लंबाई नगण्य है, बहुत कम है। लंबाई का मतलब ये वाली लंबाई नहीं कर रहे हैं, ये वाली लंबाई थोड़ा ट्रेन यहाँ पार कर रही है, ट्रेन ये वाली चीज़ पार कर रही है ना, तो उसकी तुलना में हम बहुत कम है। तो उस सिचुएशन में जो ट्रेन दूरी तय करती है बच्चों, कितनी तय करती है, अपनी लंबाई के बराबर दूरी तय करती है, याद रखिएगा। आइए इसके बेसिस पे एक बवाल लगवा के दिखा देते हैं, एक छोटा सा क्वेश्चन सॉल्व करा देते हैं जो एग्जाम में काफ़ी बार पूछा भी जाता रहता है। आइए फटाफट से कर लेते हैं। कहा जाए, कहा जाए कि एक ट्रेन है, एक ट्रेन है जो 500 मीटर लंबी है। सुन भैया, एक 500 मीटर लंबी ट्रेन, एक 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 पाँच सौ एक पाँच सौ मीटर लंबी ट्रेन 90 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है। एक पेड़ को वह कितने समय में पार कर लेगी? ध्यान सुनो भैया, एक 500 मीटर लंबी ट्रेन है, 90 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है, एक पेड़ को पार करने में कितना समय लगेगा? सर समय निकालना है। समय निकालने का फार्मूला क्या होता है सर? समय बराबर होता है दूरी बटे चाल। अभी हमने आपको सिखाया जब कोई भी ट्रेन किसी पार को, पेड़ को पार करेगी तो अपनी लंबाई के बराबर दूरी तय करती है। तो सर उसकी लंबाई कितनी है? 500 मीटर, ये हो गया। चाल देखो यहाँ 90 किलोमीटर प्रति घंटा दिया गया, 90 किलोमीटर प्रति घंटा। इसको किसमें बदलना पड़ेगा सर जी? इसको मीटर पर सेकंड में बदलना पड़ेगा। तो अट्ठारह पंचे नब्बे पाँच बार पचहम पच्चीस, माने 90 किलोमीटर प्रति घंटा 25 मीटर पर सेकंड के बराबर हो जाएगा। तो बटे में कितना आ जाएगा बच्चों? 25। तो 25 दूना 50 माने 20 सेकेंड।
20 सेकंड, क्योंकि मीटर पर सेकंड बदल गया है, तो कितना समय लगेगा? 20 सेकंड में वह ट्रेन जो है उस पेड़ को क्या कर जाएगी, पार कर जाएगी। समझ में आ रही बात ना? सारी ट्रिक्स अगर आपको पता होंगी ना, चुटकियों में सवाल को उड़ाओगे, एकदम गर्दा मचा दोगे, मस्त तरीके से सवाल लगाओगे। बातें समझ में आ रही हैं? चलिए नेक्स्ट ट्रिक के बारे में हम आपके साथ डिस्कस करते हैं। बच्चों, जब कोई ट्रेन, जब कोई रेलगाड़ी किसी प्लेटफार्म को पार करेगी या किसी ट्रेन को पार करेगी, माने अपने ही सामान किसी बड़े सामान को पार करेगी, तब कितनी दूरी तय करेगी? मान लो कोई ट्रेन प्लेटफार्म को पार करती है, किसी स्टेशन को पार करती है जो बड़ा सा स्टेशन है, किसी दूसरी रेलगाड़ी अर्थात ट्रेन को पार करती है, उस सम, उस सिचुएशन में जो दूरी तय होती है, दोनों का योग, दोनों दूरियों का योग कर लिया जाता है। मतलब जैसे मान लीजिए कह देते हैं कि 50, ठीक है, 50 मीटर, 50 मीटर का एक प्लेटफार्म है और 500 मीटर की एक ट्रेन है, उसको जब वो पार करेगी तो उसको कुल कितनी दूरी तय करनी पड़ेगी बच्चों? अपनी लंबाई, ठीक है, 500 मीटर या 500 मीटर और प्लस 50, माने 550 मीटर की डिस्टेंस उसको वहाँ पर क्या करनी पड़ेगी, तय करनी पड़ेगी। तो जब कभी भी ट्रेन ऐसे किसी चीज़ को पार करेगी जो उसके ही समान लंबी हो, उसके ही समान उसकी लंबाई हो, उस सिचुएशन में उसको पार करते समय उसकी जो चली गई दूरी होगी, उसकी लंबाई और उस प्लेटफार्म या जिस भी चीज़ को पार कर रही है, दोनों की लंबाई के योग के क्या होगी बच्चों, बराबर होगी। आइए फटाफट से क्वेश्चन इसके बेसिस पे भी मैं आपको करके दिखा देता हूँ। देखो, मान लो बच्चों की कह देते हैं कि एक, एक 500 मीटर, 500 लम-, मीटर लंबी क्या है बच्चों, ट्रेन है, और 100 मीटर, 100 मीटर लंबा जो है बच्चों वो प्लेटफार्म है, 100 मीटर लंबा प्लेटफार्म है, और एक, एक जो है हमारी जो ट्रेन है वो 20 मीटर पर सेकेंड के वेग से, वेलोसिटी से चल रही है। बताइए कि ट्रेन प्लेटफार्म को कितने समय में पार कर देगी? तो समय निकालना है सर। समय बराबर क्या होता है सर जी, दूरी बटे क्या होता है सर, चाल होता है। तो दूरी कितनी तय करेगी, 500 ही 100 ही, तो कितना भैया 600 मीटर, और बटे चाल तो 20 रहेगी, तो 20 तैया 60 होता है, माने 30 सेकेंड में वह ट्रेन उस प्लेटफार्म को क्या कर देगी, पार कर देगी। तो डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में इतनी खतरनाक खतरनाक ट्रिक हमने आपको बताया है, इतने अच्छे कंसेप्ट हमने आपको सिखाए हैं। कैसा लगा आपको, मज़ा आया नहीं आया भाई? अगर आप बोलोगे मज़ा आया तो दिल गदगद हो जाएगा। नेक्स्ट वीडियो में इसके डबल उत्साह के साथ हम आपके साथ पहुंचेंगे। और दूसरी चीज़ डियर स्टूडेंट्स ये है कि हम आपके जितनी ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, शायद, शायद उतना कोई ही कर रहा होगा। जितनी मेहनत हम ये नहीं कर सकते कोई नहीं कर सकता है, करने वाले बहुत अच्छा कार्य कर रहे हैं, लेकिन हम जिस लेवल पे जाकर के आपको पढ़ाने का प्रयास करें, शायद लॉकडाउन ना होता तो मेरे पास इतना टाइम ना होता। हम आपके साथ एकदम सही चीज़ बता रहे हैं, क्योंकि हमारी ऑफलाइन क्लासेस रहती हैं वो खचाखच भरी रहती हैं, मैं कॉलेज में भी पढ़ाता हूँ, सब कुछ आपको पता ही है, तो मेरे पास इतना टाइम ना होता कि मैं इस तरीके से पढ़ा पाता। चूँकि लॉकडाउन की कंडीशन है, कोचिंग वगैरह सब बंद है, वर्क फ्रॉम होम है, हम घर से पढ़ाते हैं, तो हमारे पास टाइम है, इसलिए हम इतनी मेहनत आप लोगों के लिए कर पा रहे हैं। लेकिन हमारा एक जो सपना है कि हमारा वो वीडियो बिहार के बच्चे बच्चे तक पहुंचे, लोग जाने कि हाँ कोई है जो फ्री में कंटेंट प्रोवाइड करा रहा है अपने बच्चों को। तो मेरी ये ख्वाहिश है, आशा करते हैं कि आप लोग डेली वीडियोस को शेयर करेंगे और अपने इस चैनल पर एक बड़ी सी फील्ड बनाएंगे। मुझे भी आपके ऊपर गर्व होगा और आपको भी मेरे ऊपर गर्व होगा। आपको बताएं बच्चों, प्रिपरेशन से लेकर के, सिलेक्शन से लेकर के, काउंसलिंग तक लेकर के, काउंसलिंग के बाद जब आपकी क्लास चलेगी तब तक हम आपके साथ रहेंगे, आपको हर एक चीज़ बताएंगे। नहीं तो आप देख रहे होंगे यूपी Polytechnic के लिए अभी भी मैं एक से दो वीडियो रोज़ प्लान करता हूँ, रोज़ उनको कुछ ना कुछ बताता हूँ कि काउंसलिंग कैसे होनी चाहिए, वो सारी की सारी बातें हम आपके साथ भी डिस्कस करेंगे। लेकिन आपके सपोर्ट की अति आवश्यकता है हमें, तभी मज़ा आने वाला है। तो ठीक है बच्चों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए शानदार रहिए। लेकिन वीडियो कैसा लगा ज़रूर से ज़रूर बता दीजिए, क्योंकि यह वीडियो हमने बहुत ही शिद्दत से, बहुत ही मेहनत से, काफ़ी जी जान लगा करके बनाया है, तो कैसा लगा जरूर बताइएगा। तो ठीक है बच्चों, आज के इस वीडियो में बस नहीं, तब तक के लिए शानदार रहिए, मस्त रहिए और पढ़ते जरूर रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए।